Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 25th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 25 जनवरी 2023 और है वेडनेसडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो सभी एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो चलो शुभ आरंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हर रोज़ मॉर्निंग में पाँच बजे राइट टाइम ये वीडियो आपको इसी चैनल पर मिल जाता है। तो आज कौन वीडियो में राइट टाइम प्रेजेंट हो चुका है लाइव चैट के अंदर, इसके बारे में ज़रूर से बताना है। बाकी इस लेक्चर में हम लोग मेजरली Indian Express के ऊपर फोकस करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ पीआईबी, डाउन टू अर्थ और लाइव मिंट जैसे भी आर्टिकल्स को बहुत डिटेल से कवर करते हैं जो कि एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट होंगे। और वीडियो का अगर आप एंड छोड़कर जाते हो ना तो सबसे बड़ी गलती करने वाले हो, क्योंकि वीडियो के लास्ट में आपको मिलेगा एक टेस्ट। पूरे वीडियो को अच्छे से यहाँ पर सुनना और लास्ट में उस टेस्ट को अटेम्प्ट करना, जो भी आपका स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना और धीरे धीरे अपने अंदर एक इंप्रूवमेंट को देखना स्टार्ट करना। तो काफ़ी सारे लोग रोज़ाना 500-600 लोग उस टेस्ट को अटेम्प्ट करते हैं, तो आपको भी वहाँ पे वो टेस्ट अटेम्प्ट करना है, तभी आप इस वीडियो का पूरी तरह से फ़ायदा उठा पाओगे। दूसरा, अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और वहां पर जाकर सर्च बॉक्स में Deepak Yadav Education आगे यूपीएससी लगा के लिख देना, आपको ये चैनल मिलेगा। यहां से आप डेली बेसिस पर इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, अगेन वहाँ पर आपको ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए देखने को मिलेंगे। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। ये एक छोटा सा स्क्रीनशॉट है जो कि आपके लिए एज अ मोटिवेशन काम कर सकता है। कल के वीडियो का स्क्रीनशॉट है। तो कल 24 जनवरी को मॉर्निंग में 5 बजे जब ये वीडियो लाइव था तो उस समय पर लगभग 564 लोग जो है ना वो इसको लाइव देख रहे थे। हाईएस्ट नंबर 564 का था। आज जितना भी हाईएस्ट आता है उसके बारे में कल आपको बता दूंगा, बट आप यहाँ पर इससे एक मोटिवेशन ले सकते हो कि काफ़ी सारे लोग मॉर्निंग में उठकर अपने शेड्यूल को मेंटेन कर कर चल रहे हैं। ठीक है, इस पूरे वीडियो में ना एक खास बात है, हम लोग बहुत सारे आर्टिकल्स कवर करते हैं, कुछ भी नहीं छोड़ते। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है ना, हम लोग टू द पॉइंट इन्फॉर्मेशन को डिस्कस करते हैं जो केवल और केवल एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। उतनी ही बातें मैं आपको हर एक आर्टिकल के रिगार्डिंग बताता हूँ, उसके अलावा हमें कुछ पढ़ना भी नहीं है, है ना। चलो देखते हैं। आज का सबसे पहला आर्टिकल बहुत रेलिवेंट है, इसको GS paper number two government policies और इंटरवेंशन से लिंक कर पाओगे। पहले आर्टिकल में बात की गई है ग्रामीण उद्यमी स्कीम के बारे में। तो आपको पता है स्कीम हो, मिशन हो, योजना हो, इसको लेकर हर साल एक नए क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। तो हुआ क्या है, हमारे union minister of state for skill development and entrepreneurship, ठीक है, तो ये अभी क्या कर रहे हैं, एक सेरेमनी को अटेंड कर रहे हैं, जहां पर पता ये चलता है कि जो ये ग्रामीण उद्यमी स्कीम है ना, इस स्कीम के तहत 200 ट्राइबल विमेन ने अपनी जो ट्रेनिंग है वो पूरी तरह से कंप्लीट कर ली है। तो इस स्कीम के अंदर में उन सभी ट्राइबल महिलाओं ने अपनी ट्रेनिंग को कंप्लीट किया। तो इसको लेकर एक सेरेमनी चल रही है झारखंड के अंदर, उसको यहाँ पे हमारे minister of state for skill development and entrepreneurship attend कर रहे हैं।
इस वजह से न्यूज़ में है। तो अगर इस आर्टिकल का एनालिसिस करोगे, देखो हर एक आर्टिकल की जो न्यूज़ है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, है ना। जो करंट इशू है वो ये देखने को मिलेगा। बाकी इस न्यूज़ के संबंध में जो स्टैटिक डेटा देखने को मिलता है वो इसके नीचे से स्टार्ट होगा, यानी एग्जामिनेशन में जहाँ से सवाल आएगा वो आपका यहाँ से आएगा स्टैटिक डेटा से। ये तो मैं आपको करंट इशू समझा रहा हूँ क्योंकि ये वीडियो आपका करंट प्लस स्टैटिक का है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपने आर्टिकल समझ लिया न्यूज़ में क्यों है। तो न्यूज़ में यहाँ पर क्या चीज़ निकल कर आ रही है एग्जामिनेशन के लिए, वो है ग्रामीण उद्यमी स्कीम। ये आखिरकार क्या है जिसको लेकर एक सेरेमनी हुआ और उसको यहाँ पे एक मिनिस्टर ने अटेंड किया। तो ग्रामीण उद्यमी स्कीम की जब बात करते हैं तो इसको हम लोगों ने लॉन्च किया था टू इम्प्रूव स्किल ट्रेनिंग। जो हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, है ना, उनके अंदर स्किल्स को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। इस स्कीम को फंड कौन करता है, पैसा कौन देता है, क्योंकि बिना पैसे दिए स्कीम रन करेगी नहीं, तो पैसा देने वाली बॉडी है एनएसडीसी यानी नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। इसका काम भी यह है हम अपने देश भर में जो लोग हैं उनके अंदर स्किल्स को डेवलप करें, उनके पास में ज़्यादा स्किल्स होंगी, बेहतर स्किल्स होंगी, वो कुछ ज़्यादा इकोनॉमी के लिए हमारे जनरेट कर पाएंगे। तो इस पर्टिकुलर स्कीम को फंड ये वाली बॉडी करती है। बाकी जो प्रोजेक्ट है इसको अभी कौन कौन से राज्यों में इंप्लीमेंट किया गया है, महाराष्ट्र, राजस्थान, झारखंड, उसके बाद छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया गया है। और इस पर्टिकुलर पूरे स्कीम को एक योजना के अंदर में इंप्लीमेंट किया गया है, उसका नाम है संसदीय संकुल परियोजना। इसी के अंडर में हमने इस स्कीम को लागू किया। अब इसका मकसद क्या है? इसका मकसद यहाँ पर यह है कि हम अपनी इकोनॉमी को और बेहतर कर सकें, गांव की इकोनॉमी को, लोकल इकोनॉमी को बेहतर कर सकें। तो आप कहोगे ऐसा कैसे? देखो आपकी लोकल इकोनॉमी जो है ना, लोकल अर्थव्यवस्था, वो कब बेहतर हो पाएगी? जब वहाँ के लोग अच्छा परफॉर्म कर रहे होंगे, ठीक है। तो वहाँ के लोगों के पास में अगर एक अच्छी स्किल है, स्किल है तो कहीं ना कहीं उनके लिए रोज़गार के लिए ढेर सारी अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ेंगी भी, है ना। तो इससे यहाँ पर क्या होगा, जब स्किल होंगी, इकोनॉमी के अंदर काम करेंगे, तो इससे ढेर सारा पैसा जनरेट करेंगे और कहीं ना कहीं वो जो इकोनॉमी है उसको एक्सपैंड करते हुए जाएंगे। तो मकसद यहाँ पर यह है कि कई सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाना, रूरल इकोनॉमी को ग्रो करना, ये हमारा टारगेट है इस ग्रामीण उद्यमी स्कीम के अंदर में, ठीक है। बात क्लियर हो गई। अब इसी आर्टिकल में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको लेकर प्रीलिम्स में सवाल बन सकता है। ये तो मैंने स्कीम के बारे में बता दिया, ये डायरेक्टली सवाल बन सकता है। दूसरा, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन क्या है ये भी आपको पता होना चाहिए, जो कि इस स्कीम को फंड करता है। तो नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन एक non profit public limited company है, ठीक है। ये जो कंपनी है ना, इसका कोई मतलब फ़ायदा कमाने का मकसद नहीं है। इस पर्टिकुलर बॉडी को हमने बनाया था 31 जुलाई 2008 में, जो कंपनीज एक्ट का सेक्शन 25 है, इसी के तहत इस बॉडी को बनाया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पर इसको आप कह सकते हो एस्टेब्लिश किया है as a public private partnership model, जहाँ पे पब्लिक और प्राइवेट दोनों मिलकर यहाँ पे काम कर रहे हैं। दूसरा, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो अपनी एक मिनिस्ट्री के माध्यम से, कौन सी ministry, ministry of skill development and entrepreneurship, इसके माध्यम से इस बॉडी के अंदर में, यानी कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के अंदर में एक बहुत बड़े शेयर को ओन करती है। आप कह सकते हो कि इस बॉडी का 49% शेयर हमारी सरकार के पास में है, बाकी प्राइवेट सेक्टर के पास में 51% का शेयर है इस बॉडी का।
ठीक है, बाकी यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका मकसद है जितने भी यहाँ पर स्कीम्स हैं उनको फंड प्रोवाइड करवाना जो कि स्किल्स को लेकर काम कर रही हैं। दूसरा यहाँ पे लोगों को जॉब के लिए ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, है ना, स्किल ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाना, वो सारा काम हमारा एन एस डी सी का ही है। ठीक है, तो ये यहाँ पर आर्टिकल हो गया समाप्त। तो आपने करंट न्यूज़ पढ़ लिया, न्यूज़ क्या है उसके साथ साथ बैकग्राउंड डेटा में जहाँ से एग्जामिनेशन में सवाल बनेगा वो पढ़ लिया। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। इसी प्रकार से हम सारे आर्टिकल का डिस्कशन करेंगे। तो अलग अलग सोर्सेज से इन सभी आर्टिकल्स को लिया गया है। जैसे एक टू जीरो थ्री राइफल्स के बारे में चर्चा की जा रही है, ये Indian Express के अंदर काफ़ी डिटेल से कवर किया गया था। ए के टू जीरो थ्री राइफल्स काफ़ी चर्चा में है। चर्चा में क्यों है सर? न्यूज़ ये है कि अब इन राइफल्स को इंडिया के अंदर बनाया जाएगा, इनको मैन्युफैक्चर किया जाएगा भारत के अंदर में। तो ये राइफल कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ती हैं जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। आगे आते हैं तो न्यूज़ क्या है, न्यूज़ आपको ऊपर मिलेगा, ध्यान रखना ये रही हमारी न्यूज़। और बाकी जो एग्जामिनेशन में जहाँ से सवाल बनेगा वो यहाँ पर आपका स्टैटिक डेटा है जो कि यहाँ से नीचे नजर आएगा। तो न्यूज़ यह है कि हाल ही में इंडिया और रशिया का साथ में मिलकर एक जो कंपनी है जिसको हम लोग बोलते हैं Indo Russian rifle private limited, ये जो आई आई I R R P L है ना, इन्होंने हाल ही में ना उत्तर प्रदेश के अंदर में इन राइफल्स को बनाना शुरू कर दिया है। तो ए के टू जीरो थ्री जो कैलाशनिकोव एजॉल्ट राइफल्स हैं इनको बनाना स्टार्ट कर दिया है, इस वजह से ये टॉपिक न्यूज़ में है। तो क्या है ए के टू जीरो थ्री, ध्यान से सुनना। ये जो राइफल्स हैं इनको यहाँ पे मैन्युफैक्चर किया जा रहा है इंडिया और रशिया के थ्रू साथ में मिलकर। ऐसे सवाल डायरेक्टली बनते हैं, डायरेक्टली, ठीक है ना। जैसे ब्रह्मोस को लेकर सवाल बना था कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो कौन कौन से देशों ने मिलकर डेवलप की है, तो वो भी इंडिया रशिया ने मिलकर डेवलप की है। ऐसे कई एग्जामिनेशन में सवाल बना हुआ है। वैसे ही आपसे पूछा जा सकता है ए के टू जीरो थ्री जो राइफल्स हैं इनको मैन्युफैक्चर किया गया है एज अ जॉइंट वेंचर, कौन कौन से देशों के बीच में यहाँ पर मिलकर इसको मैन्युफैक्चर किया गया है, तो वो है इंडिया और रशिया, ठीक है। बाकी जो ये राइफल्स है हाई क्वालिटी के राइफल्स है, कन्वीनियंट है, बहुत आसान है यहाँ पर इनको होल्ड करना, बहुत आसान है इनको चलाना, और मॉडर्न राइफल्स आपको यहाँ पर ये देखने को मिलती हैं। तो ध्यान रखना हाई क्वालिटी कन्वीनियंट राइफल्स के कैटेगरी में इनको रखा गया है। परफॉर्मेंस भी इनकी बहुत हाई है। जब भी हम इस प्रकार के राइफल्स की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं पूरे दुनिया भर में एक बेस्ट राइफल की कैटेगरी में इसको रखा जाता है ए के टू जीरो थ्री राइफल्स को। तो जॉइंट वेंचर प्लान के तहत हम लोग क्या कर रहे हैं, यानी इंडिया रशिया साथ में मिलकर इसको बना रहे हैं। हम लोग फोकस कर रहे हैं कि इसका hundred percent localisation of the production करें, अपने देश में ही हम लोग सारी की सारी जो ये राइफल्स हैं उनको बनाएं। इसमें रशिया हमारी मदद कर रहा है, ये ठीक है, आपको एक पोर्शन समझ में आ गया। अब इस आर्टिकल में एक कंपनी के बारे में भी चर्चा की गई है, Indo Russian rifle private limited. तो ये I R R P L क्या है समझ लेते हैं। इस बॉडी को बनाया गया था 2019 में और दोनों ही साइड से यानी कि सपोर्ट था, ऑब्वियस ही बात है रशिया और इंडिया दोनों की यहाँ पर बॉडीज थी जिन्होंने मिलकर यहाँ पर इसको एक्सपैंड किया, इसको यहाँ पर बनाया, ठीक है। जैसे पहले यहाँ पर ये OFB हुआ करता था, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। बा, बाकी आज यहाँ पर चीज़ें बदल चुकी हैं। अब यहाँ पर ये अलग अलग बॉडीज़ हैं, जैसे इंडिया की advance weapon equipment India limited है, म्यूनिशन इंडिया लिमिटेड है, ये इंडिया की बॉडीज़ हो गई। और रशिया की साइड से है, यहाँ पे रशिया की एक बॉडी का नाम है रोसोबोरोन एक्सपोर्ट एंड कालाशनिकोव, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ये रशिया की साइड से बॉडीज़ हैं। ये दोनों साथ में मिलकर इन AK two zero three rifles को भारत के अंदर मैन्युफैक्चर कर रही हैं, बना रही हैं। बात क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगले आर्टिकल में बात की हुई है नेशनल कोल इंडेक्स के बारे में, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, डायरेक्टली आपसे सवाल बन सकता है। तो न्यूज़ क्या है, तो हाल ही में जो हमारे कोल मिनिस्ट्री है, पूरे कोल सेक्टर को देखने के लिए एक कोल मिनिस्ट्री बनाई गई है, एक मंत्रालय बनाया गया है। इन्होंने यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन दिया है परफॉर्मेंस बैंक गारंटी को लेकर। जो परफॉर्मेंस बैंक गारंटी है यहाँ पर कुछ छूट दी जाएगी। दूसरा, यहाँ पर जो भी कोल ब्लॉक होते हैं, है ना, इसकी जो नीलामी होती है, ऑक्शनिंग की जाती है, इसकी डेट भी आगे के लिए बढ़ा दी गई है, तीस जनवरी तक इसकी डेट कर दी गई है। इसी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। तो हम लोग समझेंगे ये नेशनल कोल इंडेक्स आखिरकार क्या है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने जो हमारी परफॉर्मेंस बैंक गारंटी है ना, इस परफॉर्मेंस बैंक गारंटी को जो दोबारा से चेंज किया है, रिवाइज किया है, ये नेशनल कोल इंडेक्स के बेसिस पर ही किया है। तो नेशनल कोल इंडेक्स क्या है ये समझेंगे, फिर बाद में मैं आपको परफॉर्मेंस बैंक गारंटी के बारे में भी बताऊंगा ये क्या होता है। नेशनल कोल इंडेक्स बेसिकली एक प्राइस इंडेक्स है, आपने कई सारे इंडेक्स देखे होंगे। तो यहाँ पर यह भी एक प्राइस इंडेक्स है जो कि क्या बताता है, जो कोल है, जो कोयला है, उसके दाम कैसे बढ़ रहे हैं, घट रहे हैं, जो भी इसके दाम ऊपर नीचे हो रहे हैं, बदल रहे हैं ना, हर एक पर्टिकुलर मंथ के अंदर में, पूरे ईयर के अंदर में, वो सारी बातें आपको इस नेशनल कोल इंडेक्स के अंदर पता चलती हैं। ये जो प्राइस इंडेक्स है, यहाँ पर कई सारे प्राइस को काउंट किया जाता है, है ना, यानी कि जो भी कोयला है उसकी प्राइस, ऑक्शनिंग प्राइस या नीलामी की प्राइस, इंपोर्ट प्राइस क्या है, इन सब चीज़ को काउंट करके कंबाइन करके जो प्राइसिंग है वो यहाँ पर तैयार की जाती है। तो यहाँ पे इस पर्टिकुलर इंडेक्स में जो कोल की प्राइसिंग है वो रखी जाती है, ध्यान रखना। इसका बेस ईयर क्या है, इसका बेस ईयर है 2017-18, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। 2017-18 इसका बेस ईयर रखा गया है। हम लोग जब भी यहाँ पे कोल के प्राइस को देखेंगे ना, जब भी हमें कंपैरिजन करना होगा पिछले कुछ समय से, तो 2017-18 का बेस ईयर लेंगे, 2017-18 से कंपैरिजन करेंगे कि आज के समय पर कोल के प्राइस क्या है और पहले के समय पर क्या हुआ करते थे। तो बेस ईयर इसका ये है। बाकी ये जो नेशनल कोल इंडेक्स का कॉन्सेप्ट है और जो इसका डिज़ाइन है ना, ये सब किसने डेवलप किया है, ये कोलकाता का एक इंस्टीट्यूट है जिसका नाम है इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट, इन्होंने यहाँ पर इसको डेवलप किया है। बात क्लियर हो गई। तो ये था यहाँ पर कुछ रेलिवेंट पॉइंट। अब बात यह है कि सर आपने बताया इसमें कोल ऑक्शन के बारे में, कोल ऑक्शन की डेट बढ़ा दी गई है, तो कोल ऑक्शन होता क्या है? देखो, कोयले की जो खदानें होती हैं ना, काफ़ी सारे आपने देखा होगा वहाँ पर खनन करके कोयले को खोद कर निकाला जाता है। तो वो जो खदान होती है, जो माइंस होती है ना, उनकी नीलामी की जाती है, ऑक्शनिंग की जाती है कि भैया यहाँ पर कौन कौन कितना कितना यहाँ पे क्या रहेगा। तो ये ऑक्शन वाला सिस्टम 2014 में लेकर आया गया था कोल सेक्टर के अंदर पर्टिकुलरली। इसमें क्या हुआ, प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेशन को हमने बढ़ाया।
है ना। प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेशन को हमने इसमें इंक्रीज़ कर दिया था, यानी कि प्राइवेट जो कंपनीज है ना वो भी आ सकती हैं, वो अपना यहाँ पर दाव बता सकती हैं कि इस पर्टिकुलर कोल माइनिंग में हम इतना पैसा लगाएंगे, है ना, नीलामी की जाएगी, उसके बेसिस पर प्राइवेट सेक्टर को यहाँ पर कोल माइनिंग करने का जो है एक चांस मिलेगा, वो कोल माइनिंग यहाँ पर कर सकते हैं, कोयले की खुदाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर कोल ऑक्शन का जो कॉन्सेप्ट है वो लेकर आया गया था, ठीक है। नेशनल कोल इंडेक्स समझ में आ गया, कॉल ऑक्शन समझ में आ गया। फिर बात आती है बैंक गारंटी की, क्योंकि अब यहाँ पर बैंक गारंटी का जो रिलैक्सेशन है वो यहाँ पर जारी किया गया है, इस वजह से ये चर्चा में है। बैंक गारंटी का मतलब है एक प्रॉमिस है जो कि बैंक प्रोवाइड करवाता है, ठीक है ना। मान लो यहाँ पर एक पर्सन है ए और एक पर्सन है बी, ये दोनों आपस में कुछ पैसा वगैरह लेन देन कर रहे हैं। ए ने समझो यहाँ पर पैसा बोरो कर लिया, बी कह रहा है यार मैं तुम्हें चलो पैसा दे तो रहा हूँ लेकिन गारंटी क्या है। तो ए यहाँ पर क्या करेगा, अपने बैंक को एक बेसिकली गारंटी की तरह रखेगा। तो बैंक यहाँ पर बीच में आकर इसकी गारंटी लेगा, ए के साथ खड़ा होगा कि हाँ ठीक है ये आपका पैसा दे देगा। तो बी कहेगा अगर ए ने पैसा नहीं दिया तो क्या होगा, तो बैंक कहेगा ये नहीं देता है पैसा तो मैं दूंगा पैसा, ठीक है ना। तो ये होती है बैंक गारंटी। बैंक गारंटी एक ऐसा प्रॉमिस जो कि बैंक प्रोवाइड करवाता है कि अगर मान लो एक बोरोवर है जिसने पैसा लिया था वो यहाँ पे लोन पे नहीं कर पाता है, देन यहाँ पर बैंक जो है उसका लॉस सारा का सारा पे करेगा। तो बैंक यहाँ पर एक ओरिजिनल क्रेडिटर की तरह देखने को मिलेगा। तो बोरोवर यहाँ पे अगर ये अपना लोन वगैरह नहीं पूरा कर पाता है तो बैंक यहाँ पर उसका ध्यान रखेगा, बैंक यहाँ पर उसको पूरा करेगा। तो ये जो गारंटी है ना ये तीन अलग अलग पार्टीज़ के बीच में दी जाती है, तीन अलग अलग पार्टीज़ के बीच में की जाती है। मैंने आपको बता दिया, एक पैसा देने वाला, एक लेने वाला, बीच में आ गया है बैंक, जो कि यहाँ पर जो पैसा ले रहा है ना, जो बोरोवर है, उसको सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर बैंक बीच में आता है कि हाँ भैया हम इसकी जिम्मेदारी ले रहे हैं, ये पैसा दे देगा, नहीं देगा तो हम देंगे। तो बैंक गारंटी काफ़ी कॉमन है बिजनेस के अंदर, सबसे ज़्यादा यहाँ पर ये चलता है। जब भी पैसा उठाया जाता है तो बैंक आ जाते हैं बीच में गारंटी लेने के लिए, ठीक है। या कभी कभी फाइनेंशियल अलग अलग जो इंस्टीट्यूशंस है वो भी यहाँ पर इस प्रकार की गारंटी लेते हैं। तो इस बैंक गारंटी के माध्यम से जो भी पैसा लेने वाले लोग हैं, जो कस्टमर हैं, वो सब यहाँ पे काफ़ी सारा अपना बिजनेस खड़ा कर पाते हैं, machine, raw materials, additional fund, ये सारी चीज़ें अपने कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। तो ये बैंक गारंटी का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया है। तो कोल मिनिस्ट्री ने हाल ही में यहाँ पर इस परफॉर्मेंस बैंक गारंटी के मामले में कुछ चेंज करने के लिए यहाँ पर बोला है। दूसरा, कोल ऑक्शन की डेट बढ़ा दी गई है और ये सारा काम किया जाएगा नेशनल कोल इंडेक्स के बेसिस पर, इस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। तो आपको मैंने इस आर्टिकल के सारे के सारे जो एस्पेक्ट्स है वो क्लियर करवा दिए हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है एग्जामिनेशन के लिए, बहुत बहुत ज़्यादा डायरेक्टली आपसे सवाल बन सकता है। अब इसको बहुत ध्यान से सुनना। यहाँ पे बात की गई है इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में, काफ़ी चर्चा में है। सर खबर क्या है इसको बताओ पहले। तो मैं आपको पहले न्यूज़ बताता हूँ, न्यूज़ क्या निकल कर आती है। न्यूज़ यह है कि रिसेंटली जो हमारी फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी है, इन्होंने हाल ही में अरुणाचल प्रदेश की सरकार से कहा है कि आप अपने इस इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को एक बार अच्छे से देख लो, क्योंकि कहीं ना कहीं ये जो पावर प्रोजेक्ट है इसकी वजह से जो एनवायरनमेंट है वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है, तो एनवायरनमेंट को बहुत नुकसान पहुंचेगा इस प्रोजेक्ट की वजह से। इस वजह से यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश से बोला गया है कि आप इस प्रोजेक्ट के कंस्ट्रक्शन को पहले एक बार रिव्यू कर लो, अच्छे से देख लो।
बहुत लंबे समय से तीन साल से यहाँ पर इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को लेकर विवाद बना हुआ है। तो क्या है मामला, आओ समझते हैं। पहले हम लोग जानेंगे इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के बारे में। तो ये तीन हज़ार nine three thousand and nine hundred and seventy megawatt का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जिसको यहाँ पे बनाया जा रहा है। कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश के दिबांग वैली में। अब यहाँ पर आपको इंडिया का मैप देखने को मिलेगा। ये हो गया नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, ये है अरुणाचल प्रदेश, यहीं पर आपको दिबांग वैली देखने को मिलेगी। ठीक है, यहीं दिबांग वैली में एक नदी के ऊपर डैम बनाया जा रहा है। ठीक है, बेसिकली यहाँ पर वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, उसको पानी का जो यूज़ है, पानी का यूज़ करके इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करेंगे। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का यही यहाँ पर एक मकसद होता है। तो ये आपको अरुणाचल प्रदेश देखने को मिलेगा, यहाँ पर इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। अब मैं आपको एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये बेसिकली एक ड्राइंग लॉन्च की गई है, इसको आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पता है थोड़ा स्पेशल है। स्पेशल क्यों है? क्योंकि यहाँ पर दो नदियों के ऊपर डैम बनाया जा रहा है। एक तो यहाँ पर तैंगोंग नदी है, ठीक है, ध्यान रखना, एक है तैंगोंग नदी और एक है इधर ड्री नदी। तो ड्री नदी के ऊपर एक डैम बनाया जाएगा और तैंगोंग नदी के ऊपर एक डैम बनाया जाएगा, दोनों तरफ बांध बन जाएंगे। और फिर यहाँ से पानी छोड़कर एक अंडरग्राउंड पावर हाउस बनाया जाएगा। अंडरग्राउंड पावर हाउस बनेगा और यहाँ पे क्या होगा, पानी जब यहाँ पे जो पानी है ना इस टनल से जाएगा और इधर पावर हाउस में जाएगा और यहाँ पे पानी से क्या करा जाएगा, बिजली को बनाया जाएगा, पावर को जनरेट किया जाएगा। तो ये इस डैम का मकसद है, ठीक है ना। तो ये इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के बारे में आपसे पूछा जाए तो क्या है, तो ध्यान रखना एक ये two runner of the river scheme है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि दो नदियाँ हैं, दो नदियों के ऊपर डैम बनाया जाएगा और इन दोनों का पावर हाउस जो है ना वो थोड़ा दूर रखा जाएगा। जहाँ पर पावर जनरेट की जा रही है ना वो जो सिस्टम है वो थोड़ा दूर रखा जाएगा। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है, ये जो प्रोजेक्ट है इसके अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, डैम को बना रहे हैं। एक डैम तैंगोंग नदी पर बनाया जाएगा और एक डैम ड्राई नदी पर बनाया जाएगा, ड्री नदी के ऊपर। और ये दोनों ही नदियाँ दिबांग नदी की ट्रिब्यूटरी हैं, दिबांग नदी की सहायक नदी है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखना, डायरेक्टली सवाल बन जाता है। लेकिन यहाँ पे इस पर जिस भी पर्टिकुलर एरिया में, सपोज यहाँ पे अगर मैं आपको एक मैप दिखाऊं, जैसे ये वाला मैप अरुणाचल प्रदेश का है, सपोज यहाँ पे ये प्रोजेक्ट यहाँ पे लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। तो बोला यह जा रहा है कि ये रीजन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से ये एरिया बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काफ़ी सारे जानवर पाए जाते हैं, बहुत सारे लोग वहाँ पर रहते हैं, आपको वो सब हटाना पड़ेगा, जानवरों को नुकसान पहुँचेगा, एनवायरनमेंट को बहुत बड़ा डैमेज पहुँचेगा। इनफैक्ट बोला जा रहा है कि उस एरिया को हम लोग दुनिया का एक सबसे बड़ा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट की तरह भी देखते हैं, ठीक है। बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पर पाई जाती हैं। इवन यहाँ पर ये जो प्रोजेक्ट एरिया है ना, ये डोमिनेट किया जाता है वहाँ की इंडिजीनियस पॉपुलेशन के थ्रू। जहाँ पे प्रोजेक्ट लगाया जा रहा है वहाँ पे कुछ लोगों की आबादी पाई जाती है, कुछ ट्राइब्स रहती हैं वहाँ पे, उनका नाम है इदु मिशमी ट्राइब्स। ये वाली यहाँ पर आदिवासी जो कम्युनिटी है वो यहाँ पे पाई जाती है। तो कहीं ना कहीं जब आप ये प्रोजेक्ट लगाओगे तो उससे उन सब चीज़ों को हटाना पड़ेगा। वहाँ पे कई सारे जानवर मारे जाएंगे, कुछ जानवर ऐसे हैं जो कि एंडेमिक हैं, वो उसी एरिया में पाए जाते हैं, उसके अलावा कहीं नहीं पाए जाते।
उनको नुकसान पहुंचेगा। तो इसके लिए यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को रिव्यू करने के लिए बोला गया है। आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई है। अब इस आर्टिकल को आपने अच्छे से समझ लिया, इस प्रोजेक्ट के बारे में समझ लिया, कौन सी नदी के ऊपर बनना है ये आपने समझ लिया। अब थोड़ा सा हमने देखा कि यहाँ पे इदु मिश्मी ट्राइब के बारे में चर्चा की गई है। तो इदु मिश्मी ट्राइब क्या है थोड़ा इनके बारे में जानते हैं। तो ये जो ट्राइब है ये अरुणाचल प्रदेश के अंदर जो दिबांग वैली डिस्ट्रिक्ट है वहां पर रहती हैं। इदु मिश्मी एक मेजर सब ट्राइब है मिश्मी ग्रुप का। मिश्मी ग्रुप एक बहुत बड़ा ग्रुप है, इसी के अंदर एक छोटा ग्रुप आता है इदु मिश्मी ट्राइब का जो कि यहाँ से बिलोंग करता है, ठीक है। बाकी यहाँ पर इनकी जो भाषा है वो तिब्बतो बर्मन लैंग्वेज जो है वही यहाँ पर ये यूज़ करते हैं और इनको अलग से पहचाना जा सकता है। इनका हेयर स्टाइल काफ़ी अलग है, इनके जो रीति रिवाज हैं, कस्टम्स है वो काफ़ी अलग हैं, क्लॉथ्स के ऊपर पैटर्न्स वगैरह आपको काफ़ी अलग देखने को मिलेंगे जैसा ये नजर आ रहा होगा। तो ये यहाँ पर इदु मिश्मी ट्राइब के ही एक पर्सन है। तो ये बात क्लियर हो गई, ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया। तो ट्राइब के बारे में क्लियर हो गया। सवाल बन सकता है ये ट्राइब कहाँ से बिलोंग करती है, ध्यान रखना अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करती है, क्योंकि ऐसे सवाल पहले भी बने हैं। फिर इस आर्टिकल से एक और पॉइंट निकल कर आता है, वो है दिबांग नदी, क्योंकि ओवरऑल दिबांग नदी की ही दोनों सहायक नदियां हैं, कौन कौन सी, तेंगोंग और ड्री नदी। इन्हीं नदियों के ऊपर यह डैम प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है। तो ओवरऑल यहाँ पे आपको दिबांग नदी के बारे में पढ़ना ही पढ़ना होगा। तो दिबांग नदी की जब हम बात करते हैं तो ये अरुणाचल प्रदेश में बहती है, अरुणाचल प्रदेश और असम के अंदर ये बहती है। और दिबांग नदी भी यहाँ पर जाकर मिल जाती है कहाँ पे, ब्रह्मपुत्रा के अंदर। वेरी इंपॉर्टेंट, आपको पता होगा 2016 में यूपीएससी ने सवाल पूछा था ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं। तो दिबांग नदी क्या करती है, ब्रह्मपुत्रा में मिल जाती है। तो ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी है दिबांग, और दिबांग की भी सहायक नदियां जो थी मैंने अभी आपको बताया तेंगोंग और ड्री, और भी कई सारी हैं। तो दिबांग का नदी का ओरिजिनेशन कहाँ से होता है, तो केया पास से यहाँ पर यह नदी निकलती है, यानी इंडिया चाइना बॉर्डर के पास से निकलती है। आ, फिर उसके बाद में यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश असम से बहती हुई जाते ब्रह्मपुत्रा के अंदर मिल जाती है। अब दिबांग की ट्रिब्यूटरीज की बात करें, इसकी सहायक नदी के बारे में चर्चा करें तो सिसार, माथुन, तेंगोंग, देन उसके बाद में ड्री, एथुन और इमरा, ये यहाँ पर इस सहायक नदियों का नाम है। दिबांग नदी की सहायक नदियाँ हैं ये, ठीक है, जिसमें से तेंगोंग और ड्री के ऊपर यही प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है, इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट, जिसको लेकर ये कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई हुई है, ठीक है। आई होप आपको ये बात बहुत अच्छे से क्लियर हो चुकी है। ये आप लोग देख पाओगे, ये अरुणाचल प्रदेश का मैप है, यहाँ पर ऊपर से ये रहा दिबांग डिस्ट्रिक्ट आपको देखने को मिलेगा। ये यहाँ से दिबांग जो नदी है वो निकल कर आ रही है, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा के अंदर आकर ये मिल जाती है। क्लियर हो गई बात। अब इस आर्टिकल का एक और पॉइंट बचता है, वो है फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी, क्योंकि इस फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी ने ही अरुणाचल प्रदेश से बोला है कि इस प्रोजेक्ट को देखा जाए, एक बार अच्छे से देख लो। तो फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी क्या है, ये एक स्टैचुरी बॉडी है, इसको एक एक्ट के माध्यम से बनाया गया है। ये हमारी ministry of environment forest and climate change की बॉडी है। इसको फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट ऑफ 1980 के तहत बनाया गया है।
ठीक है, तो इसका काम है यहाँ पर जो भी हम लोग फॉरेस्ट का इस्तेमाल कर रहे हैं अलग अलग पर्पज़ के लिए, उसको यहाँ पे क्लियरेंस देना, फॉरेस्ट क्लियरेंस देना कि भाई आप कोई गलत इस्तेमाल ना कर लो, है ना। सरकार को एडवाइस देने का काम यहाँ पर करता है ये फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी, नाम से ही पता चल रहा है। कहोगे सर कैसे कैसे आर्टिकल पढ़ा देते हो, मतलब कुछ काम का है क्या ये, मतलब कुछ पूछा जाएगा इटालियन प्रोजेक्ट के बारे में, हमें तो नहीं लग रहा पूछा जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पर आपकी जो गलत फहमी है वो दूर कर देता हूँ। ऐसे सवाल डायरेक्टली बनते हैं। यूपीएससी का यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखो, साल 2008 में दो दो सवाल ऐसे पूछे गए थे, एक साथ दो झटके दिए गए थे, क्योंकि जो भी ऐसे आर्टिकल छोड़ देगा ना तो उसको ऐसे झटके मिल सकते हैं। जैसे 2008 में पहले क्वेश्चन था, on which one of the following river, कौन सी नदी के ऊपर तेहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स स्थित है, ये आपसे पूछ लिया गया। मतलब कौन सी नदी के ऊपर यह सवाल पूछ लिया गया, तेहरी हाइड्रो पावर कॉम्प्लेक्स लोकेटेड है। 2008 का सवाल था, ध्यान रखना। और यूपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देख के आप उसका नेचर समझ सकते हो कि आखिरकार कैसे क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, तो इस वजह से इस प्रोजेक्ट के बारे में डिटेल से पढ़ाया। वैसे इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी, भागीरथी नदी के ऊपर है। ऐसे यहाँ पर आपको दूसरा क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जो तपोवन और विष्णुगढ़ हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो कि रिसेंटली काफी चर्चा में था, है ना, तो ये कहाँ पर स्थित है, तो ये आपसे पूछा गया कौन से राज्य में स्थित है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड या राजस्थान। तो उसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उत्तर उत्तराखंड। तो ऐसे सवाल बन जाते हैं, ध्यान रखना, इस वजह से आपको ये डिटेल से पढ़ाया जा रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल पर आते हैं। इसको आप जीएस पेपर नंबर 3 एनवायरनमेंट से लिंक कर पाओगे। बात की जा रही है स्पॉट बिलाइड ईगल आउल के बारे में। ये जो उल्लू आपको दिख रहा है ना, यही है स्पॉट बिलाइड ईगल आउल, काफ़ी चर्चा में है, आओ डिस्कस करते हैं। न्यूज़ क्या निकल कर आती है, खबर क्या है हमारे पास में, वो समझते हैं पहले। तो ये जो ईगल आउल है ना, ये हाल ही में पाया गया है, हाल ही में देखा गया है आंध्र प्रदेश के शेषचलम फॉरेस्ट में। आंध्र प्रदेश के अंदर जो शेषचलम जंगल है ना, यहाँ पर पहली बार, ध्यान रखना, पहली बार ये ईगल देखने को मिला है, इस वजह से न्यूज़ में है। और पहली बार कोई चीज़ हो रही है तो हमारे करंट अफेयर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो करना क्या होगा, अब इस ईगल आउल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को जानना होगा, जहां से प्रीलिम्स में सवाल बनते हैं। सबसे पहली बात, इस ईगल आउल का साइंटिफिक नेम क्या है? साइंटिफिक नेम है ब्यूबो निपेलेंसिस, इसका साइंटिफिक नेम है। ये जो ईगल आउल है इसको हम लोग फॉरेस्ट ईगल आउल के नाम से भी जानते हैं। काफ़ी पावरफुल होती हैं ऐसा बोला जाता है, शिकार कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर इनकी लेंथ है 50 टू 65 सेंटीमीटर, वजन 1500 से 1700 ग्राम। ये नहीं ध्यान रखना है, बस ऐसी बता दिया, विकीपीडिया पे इंफॉर्मेशन मिली तो मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दी थी। बाकी डिस्ट्रीब्यूशन की अगर हम लोग बात करें तो ये कहाँ पे पाई जाती हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये स्पॉट बिलाइड ईगल आउल आपको इंडिया में देखने को मिलेंगे। इंडिया के साथ साथ Sri Lanka, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, China, Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam जैसे देशों में भी पाई जाती हैं। और खासकर यहाँ पे आप कह सकते हो काफ़ी ऊंचाई पर देखने को मिलती हैं, 300 से लेकर 3000 मीटर की ऊंचाई पर ये उल्लू पाए जाते हैं। अब आता है एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि एग्जामिनेशन में सवाल बनाता ही बनाता है। किसी भी जानवर को लेकर आपको कंजर्वेशन स्टेटस पढ़ना होता है।
आज वैसे भी कई सारे जानवर हैं, लगातार तीन चार जानवर न्यूज़ में थे, मतलब अलग अलग मैं सोर्सेज उठाता हुआ चला गया यार, फ्रंट पे जानवर आते चले गए, तो मैंने उन सब के बारे में कवर कर दिया, डोंट वरी, कुछ छोड़ूंगा नहीं। तो कंजर्वेशन स्टेटस की बात करेंगे तो ये जो आउल है ना, इसका आईयूसीएन स्टेटस क्या है, लीस्ट कंसर्न। लीस्ट कंसर्न मतलब अच्छी खासी पॉपुलेशन इसकी अभी के समय पर अवेलेबल है, ध्यान रखना। बाकी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में 1972 में इसको शेड्यूल 4 के अंदर कवर किया गया है, साइट्स के अंदर इसको अपेंडिक्स 2 में कवर किया गया है। तो बस ये डायरेक्टली आपसे पूछा जाएगा कि आईयूसीएन का स्टेटस क्या है या इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में कौन से शेड्यूल में, ऐसे डायरेक्टली पूछा जाता है, तो बस खाली इसको एज इट इज रट लेना है। बाकी मैंने आपको बताया कि ये आंध्र प्रदेश के अंदर कहाँ पर, ये इंडिया का मैप हुआ, आंध्र प्रदेश कहाँ पर हुआ, ये आंध्र प्रदेश के अंदर जो शेषचलम फॉरेस्ट है, शेषचलम फॉरेस्ट कहाँ पर है, यहाँ पर आप देख पाओगे, ये रहा आंध्र प्रदेश का मैप और ये रहे शेषचलम फॉरेस्ट। तो एग्जैक्टली यहाँ पर आपको इस पर्टिकुलर रीजन में देखने को मिलेंगे। तो यहीं पर बेसिकली जो ये हिल्स है ना, ये हमारी ईस्टर्न घाट्स का हिस्सा है। आपको पता होगा ये कौन सी घाट्स हैं, ये ईस्टर्न घाट है और ये वेस्टर्न घाट है। तो ये जो हिल्स हैं ये ईस्टर्न घाट के अंदर में ही आती हैं, ईस्टर्न घाट का ही हिस्सा कहलाती हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर सात इस प्रकार की हिल्स देखने को मिलती है, सात पहाड़ियाँ नजर आती हैं इसमें, शेषाद्री, नीलाद्री, फिर उसके बाद में गरुदद्री, then Anjanadri, then Vrishabhadri, Narayanadri, Venkatadri. तो यहाँ पर इसी के अंदर इसको काउंट किया जाता है, इसी ग्रुप के अंदर यहाँ पे काउंट किया जाता है। बाकी यहाँ पर ये जो जंगल आपको दिख रहे हैं ना, ये जंगल लगभग प्री कैम्ब्रियन एरा से बिलोंग करता है। ये जो पूरा के पूरा पहाड़ी इलाका देखने को मिल रहा है ये प्री कैम्ब्रियन एरा को बिलोंग करता है। मतलब ये कितना पुराना है, लगभग 3.8 बिलियन से लेकर 550 सॉरी 540 मिलियन ईयर्स एगो पुराना यहाँ पर ये पूरा का पूरा पहाड़ी इलाका देखने को मिलता है। तो ये जो शेषचलम हिल्स हैं इसके बारे में आपने जान लिया। यहाँ पर कई सारे सैंड स्टोन, शेल, लाइम स्टोन जैसी चीज़ें यहाँ पर मिलती हैं। और तिरुपति, तिरुपति यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट हिंदू पिलग्रिमेज टाउन आपको देखने को मिलेगा। जो तिरुपति है ना, एक बहुत इंपॉर्टेंट टाउन है हिंदूज़ के लिए, तो वो भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। वो भी यहाँ पर इन्हीं हिल्स के अंदर, इन्हीं पहाड़ियों के अंदर स्थित है, ठीक है। तो आपसे डायरेक्टली यहाँ पे सवाल बन सकता है। दूसरा, श्री वेंके श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क, ध्यान रखना श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क, वो भी यहाँ पर इन्हीं माउंटेन रेंजेस के अंदर, इन्हीं पहाड़ियों में स्थित है। दूसरा, शेषचलम को हमने बायोस्फीयर रिजर्व का दर्जा दिया था साल 2010 में, साल 2010 में इसको बायोस्फीयर रिजर्व बोला गया। बाकी यहाँ पर सैंडलवुड, रेड सैंडलवुड जो लाल चंदन की लकड़ियाँ हैं ना, वो भी भरपूर मात्रा में पाई जाती हैं, उनके भंडार यहाँ पे भरे पड़े हैं, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर रखनी है, ये आपको कवर करवा दिया गया शेषचलम हिल्स के बारे में। चलो अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है। यहाँ पे हम बात करेंगे टेरिटोरियल वाटर्स के बारे में। टेरिटोरियल वाटर्स क्या होते हैं, लेकिन उससे पहले हम समझेंगे आज की खबर आखिरकार न्यूज़ है क्या। न्यूज़ यहाँ पर यह है कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया था, जो कुछ फिशिंग है ना, आपको पता है पुर्ज शिन एक फिशिंग होती है, इसके अंदर यहाँ पे बड़े जाल का इस्तेमाल करके काफ़ी सारी फिशिंग को, काफ़ी सारी जो मछलियाँ उनको एक साथ पकड़ने की कोशिश की जाती है, है ना। तो क्या हुआ, काफ़ी सारे स्टेट्स ने, जैसे तमिलनाडु हो गया और भी जो हमारे सदर्न स्टेट्स हो गए, उन्होंने इस प्रकार की फिशिंग को बैन कर दिया है। इन्होंने ये बोला कि जो हमारा टेरिटोरियल वाटर है, यानी तमिलनाडु के पास का जो टेरिटोरियल वाटर होगा या केरला के पास का जो टेरिटोरियल वाटर होगा, उस टेरिटोरियल वाटर के अंदर आप ये फिशिंग नहीं कर सकते। इस फिशिंग के ऊपर बैन लगा रखा है। इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर पिटीशन डाला गया। सुप्रीम कोर्ट इस पिटीशन को देख रहा है, इसकी सुनवाई कर रहा है। फिशरमैन का यानी मछुआरों का कहना यह है कि हमें अलाउ किया जाए, हम टेरिटोरियल वाटर के अंदर भी ये फिशिंग कर सकें, लेकिन टेरिटोरियल वाटर के अंदर तमिलनाडु, केरला जैसे स्टेट्स ने इसको बैन कर दिया है। इस वजह से ये न्यूज़ में है। अब एक वर्ड मैंने काफ़ी बार बोला यहाँ पर, वो है टेरिटोरियल वाटर। होता क्या है टेरिटोरियल वाटर, आओ यहाँ पर इसको डिस्कस करते हैं बिल्कुल स्मूथ तरीके से। टेरिटोरियल वाटर, टेरिटोरियल वाटर के बारे में आपको नाम से पता चल रहा होगा, एक ऐसा पानी का हिस्सा जो कि हमारी टेरिटरी में है। हर एक देश के पास में अपना खुद का हिस्सा होता है। जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे एक मैप है, चाहे इधर यहाँ पर कनाडा, यूएस, मैक्सिको, इधर यहाँ पे पूरा का पूरा वेस्टर्न एरिया दिख रहा होगा, ईस्टर्न एरिया दिख रहा होगा। ये सब ना जो भी देश अगर पानी के आसपास हैं, ठीक है ना, जैसे आप देखोगे इंडिया का एक बहुत बड़ा रीजन जो है ना, एक बहुत बड़ी बाउंड्री वो पानी के साथ में शेयर होती है। तो पानी का भी कुछ हिस्सा हमारी टेरिटरी के अंदर में आना चाहिए, पानी का कुछ हिस्सा हमारी टेरिटरी में होना चाहिए। ऐसे यहाँ पे कोई बीच में आइलैंड है तो पानी का कुछ हिस्सा यहाँ पर उसी के टेरिटरी में आएगा वो। जैसे इंडिया के हिस्से में ये जो टेरिटरी है पानी का, ये पूरा का पूरा इंडिया के हिस्से में आएगा, ठीक है ना। ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे जो कंट्रीज़ है इनके पास में यहाँ पर इनका हक होगा इस पर्टिकुलर वाटर के ऊपर। कुछ रीजन तक यहाँ पर क्या होगा, उन्हीं देशों का हक होता है उस पानी के ऊपर, वो टेरिटोरियल वाटर कहलाता है। जैसे भारत का अगर हम देखें तो भारत के टेरिटोरियल वाटर्स यहाँ तक आते हैं, ये सारे के सारे टेरिटोरियल वाटर्स हैं। इधर अंडमान निकोबार आइलैंड भी भारत का ही है, तो यहाँ पर टेरिटोरियल वाटर्स यहाँ पे भी कवर करे गए। इसके आसपास का जो समुद्र का हिस्सा होगा उस पर हमारा हक होगा, उसको हम लोग बोलते हैं टेरिटोरियल वाटर। लेकिन इसको एक्सप्लेन कौन करता है, इसको लेकर जितने भी कानून है ना वो सब यूएन क्लॉज ने रखे हैं, यानी United Nation Convention on the Law of the Sea ने ये सारी चीज़ें मेंशन की हैं। इन्होंने ये बोला कि ऐसा पानी, समुद्र का ऐसा जो हिस्सा जो कि हमारे देश के अंडर में आ रहा है, है ना, और वहाँ पे हमारा पूरा हक है, वही यहाँ पर टेरिटोरियल वाटर कहलाता है। वो एरिया कितना हो सकता है, वो एरिया की लिमिट है ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स की। अब आपको ये क्या है, आओ इसको थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर समझते हैं एक पर्टिकुलर एरिया से। सॉरी यहाँ पर एक गलती कर दी है, ये ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स नहीं होगा, ये होगा टू हंड्रेड नॉटिकल माइल्स, ठीक है ना। मैं आपको बताता हूँ, जैसे हमारा टेरिटोरियल वाटर क्या कहलाता है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। ये जो रीजन है ना, ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। ये क्या है, ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है भारत का, ठीक है। ये जितना समुद्र का हिस्सा है ये भारत के कंट्रोल में आता है, ये ई ई जेड है, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। अब ये एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है समझते हैं। मान लो कोई यहाँ पर देश है, उसका लैंड स्टार्ट हो रहा है, उस लैंड के बाद 200 नॉटिकल माइल तक, ध्यान रखना 200 नॉटिकल माइल तक जो रीजन होता है उसको हम लोग एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बोलते हैं। 200 नॉटिकल माइल लगभग कितना हो गया, लगभग 370 किलोमीटर। जैसे कि यहाँ पे मान लो ये हुआ इंडिया का लैंड का बेसलाइन स्टार्ट, और यहाँ से 370 किलोमीटर दूरी तक जितना भी समुद्र होगा वो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन आएगा, उसमें भारत का कंट्रोल होगा। लेकिन यहाँ पे थोड़े थोड़े रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। लेकिन टेरिटोरियल सी क्या होता है, ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक का। जो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक का रीजन होगा, यानी कि जो हमारी बेसलाइन है, यहाँ से आप जाओगे, यहाँ से आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो यहाँ पे 12 नॉटिकल माइल्स तक जब आप आगे बढ़ोगे ना, तो जितना भी वो लाइन होगा, जितना भी वो पानी आएगा, वो सब यहाँ पर हमारा टेरिटोरियल वाटर कहलाएगा। तो टेरिटोरियल वाटर कितने एरिया तक होता है? 12 नॉटिकल माइल्स तक, ध्यान रखना। बाकी जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है वो 200 नॉटिकल माइल्स तक का एरिया होता है, ठीक है। टेरिटोरियल वाटर्स के बारे में आपने यहाँ पे समझ लिया है, आई होप आपको एक क्लैरिटी जो है यहाँ पर मिल चुकी है। बाकी इन टेरिटोरियल वाटर्स की सुरक्षा करने के लिए या समुद्र को लेकर जितने भी कानून है वो सब लाने के लिए कौन सी बॉडी जिम्मेदार है, उसके लिए यूएन क्लॉज है, यानी United Nation Convention on the Law of the Sea, ये यहाँ पर सारा काम करती है। यूएन क्लॉज के बारे में थोड़ी बहुत बातें जान लेते हैं, प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। यूएन क्लॉज को हम लोग लॉ ऑफ द सी के नाम से भी जानते हैं। इस बॉडी को अडॉप्ट किया गया था 1982 में। देन उसके बाद में यहाँ पर ना इसका काम है दुनिया भर के ओशन सीज को यहाँ पर मेंटेन करना, वहाँ पे शांति बनाने का काम करना, वो सारा काम यहाँ पर इसका देखने को मिलता है। उसको रेगुलेट करने का काम भी ये करता है। इस बॉडी को कई सारी कंट्रीज यहाँ पे ज्वाइन कर चुके हैं, इंडिया भी यहाँ पर इसका हिस्सा है, ध्यान में रखना है। बाकी इसकी जितनी बातें होती हैं, जो भी कानून ये लेकर आता है, वो सब यहाँ पे सभी लोगों को माननी पड़ती हैं। बाकी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है मैंने आपको बता दिया, जो हमारे लैंड से 200 नॉटिकल माइल तक का जो एरिया होगा ना, 370 किलोमीटर लगभग, वो कहलाएगा एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। और जो 12 नॉटिकल माइल तक का एरिया कहलाएगा वो होगा टेरिटोरियल वाटर। तो यहाँ पे जैसे कि आप अगर देखो मैप में, यहाँ पे तमिलनाडु हो गया या केरला हो गया, यहाँ पे इन्होंने अपने टेरिटोरियल वाटर के अंदर फिशिंग को बैन किया, जिसको लेकर ये पूरा का पूरा मुद्दा चल रहा था। टेरिटोरियल वाटर आपने यहाँ पर समझ लिया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। एक टर्म लगातार चर्चा में है जिसका नाम है ग्रीन बैक इंडिकेट। तो ग्रीन बैक इंडिकेट क्या है, आओ थोड़ा सा हम लोग इसको समझने वाले हैं, इंपॉर्टेंट है। तो हुआ ये, रिसेंटली हमने देखा कि डॉलर थोड़ा सा डॉलर के कंपैरिजन में ना इंडियन रूपी काफ़ी कमज़ोर हो गई थी, ये हमने देखा। तो काफ़ी सारे जो फॉरेन बैंक से, बाहर के बैंक से, उन्होंने क्या किया, ग्रीन बैक को परचेज़ किया। तो एक वर्ड यूज़ किया गया ग्रीन बैक, बार बार ग्रीन बैक वर्ड यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। तो ग्रीन बैक क्या है, आओ थोड़ा सा हम लोग इसको जानेंगे, इसी वजह से यहाँ पर इस आर्टिकल को मैंने जो है लगा रखा है। तो ग्रीन बैक एक टर्म है, जैसे यूएस का पेपर डॉलर जो है ना, यानी यूएस की जो कागज़ वाली करेंसी है, जो वहाँ का नोट है, उसी को हम लोग ग्रीन बैक बोलते हैं। कहोगे ये क्या वर्ड है? हाँ, ग्रीन बैक बोलते हैं। ग्रीन बैक जो वर्ड है ना, ये आप कह सकते हो कि इसको हम लोग बोलते हैं, ये हमारी यूनाइटेड स्टेट्स गवर्नमेंट की, अमेरिका के सरकार की थ्रू सबसे पहली पेपर मनी जो लॉन्च की गई थी वो ग्रीन बैक थी। नाइनटीन सेंचुरी में यहाँ पर इसकी चर्चा की गई थी। तो ग्रीन बैक का मतलब है फर्स्ट पेपर मनी जो कि यूएस की सरकार ने लॉन्च किया था नाइनटीन सेंचुरी के समय पर। तो पेपर मनी ही है, ये हरी कलर की मनी है, इसको हम लोग ग्रीन बैक के नाम से जान रहे हैं, ध्यान रखना। दूसरा आप देखोगे इसको हमने ग्रीन बैक क्यों बोला है? ग्रीन बैक इसलिए बोला है क्योंकि जो डॉलर देखने को मिलता है ना, इसके एक साइड जो है वो ग्रीन कलर की है, एक साइड पर ग्रीन कलर का पूरी तरह से इंक किया हुआ है, इस वजह से यहाँ पर इसको यानी कि बोला गया एक साइड पर ग्रीन है, एक साइड पर नॉर्मल है, तो इसको हम लोग यहाँ पर ग्रीन बैक के नाम से बोल रहे हैं, ठीक है। तो ग्रीन बैक क्या है आपसे पूछा जाए, अगर पूछा जाए ग्रीन बैक क्या है और दे दिया जाए नीचे ऑप्शन में ये ये ये, तो ध्यान रखना यूनाइटेड स्टेट्स का जो डॉलर है उसी को हम लोग ग्रीन बैक के नाम से जान रहे हैं, ठीक है। आगे आते हैं, मतलब एक छोटा सा टर्म था, एक्सप्लेन करना जरूरी था, टर्म के बेसिस पर क्वेश्चन बन सकता है, तो मैं नहीं चाहता आप कुछ भी छोड़ो। दो मिनट की बात थी, ये क्लियर हो गया, एक आइडिया हो गया होगा, किसको पहले पता होगा, किसी को नहीं पता होगा तो आप उनको समझ में आ गया होगा, ठीक है।
नाउ अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बहुत रेलिवेंट होने वाला है, इंडियन स्टार टॉर्टोइस के बारे में डिस्कस करेंगे। स्टार टॉर्टोइस की ऐसे है तो आप इस पिक्चर को देखकर समझ पा रहे होंगे, इसके बॉडी के ऊपर इस प्रकार से जो स्टार सितारे हैं वो बने हुए हैं, है ना। इस वजह से हम इसको स्टार टॉर्टोइस के नाम से भी जानते हैं। तो न्यूज़ यहाँ पे क्या है, पहले हम खबर को समझते हैं। देखो हाल ही में ना इन टॉर्टोइस के ऊपर एक स्टडी की गई और उस स्टडी के तहत यहाँ पर बताया यह गया कि पिछले कुछ समय में जो इलीगल तरीके से व्यापार हो रहा है ना इन टॉर्टोइस का, इसके चक्कर में इनकी संख्याएं लगातार खत्म होती जा रही हैं, कम होती जा रही हैं। हम इन टॉर्टोइस को खोते जा रहे हैं, इसके खिलाफ हमें एक एक्शन लेने की सख्त आवश्यकता है। ये चीज़ यहाँ पर बताई गई। तो न्यूज़ में यहाँ पर यही है कि रिसेंटली एक रिपोर्ट पब्लिश होती है, यहाँ पे बताया गया कि भैया इसका इलीगल जो व्यापार हो रहा है इसकी वजह से इनकी संख्याएं खत्म हो रही है, तो जिसकी वजह से ये इंडियन स्टार टॉर्टोइस चर्चा में आया। ये तो आपने करंट इशू पढ़ा, लेकिन सवाल कहाँ से बनेगा, इसके स्टैटिक डेटा यानी बैकग्राउंड से। तो ये जो हमारे इंडियन स्टार टॉर्टोइस हैं क्या हैं, आओ समझते हैं। इंडियन स्टार टॉर्टोइस कहाँ कहाँ पे पाए जाते हैं, पहले तो ये ध्यान रखना, ये पाए जाते हैं सेंट्रल और सदर्न पार्ट्स ऑफ इंडिया के अंदर। इंडिया का जो सदर्न पोर्शन है और बीच का जो हिस्सा है यहाँ पर पाए जाते हैं। दूसरा पाकिस्तान के अंदर और श्रीलंका के अंदर भी ये टॉर्टोइस पाए जाते हैं। इनका आयुषन स्टेटस क्या है, तो इनको वल्नरेबल कैटेगरी के अंदर रखा गया है। कहाँ पर वल्नरेबल कैटेगरी में, यानी कि इनकी संख्या लगातार खतरे में है। साइट्स में अपेंडिक्स वन में रखा गया है, इनका व्यापार वगैरह इतना अलाउ नहीं है। दूसरा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में शेड्यूल फोर में रखा गया है, हाई प्रोटेक्शन यहाँ पर इनको प्रोवाइड करवा रखी है। तो यह है इसका कंजर्वेशन स्टेटस, जहाँ से डायरेक्टली सवाल बनेगा। दूसरा थ्रेट की अगर हम लोग बात करते हैं तो खतरा क्या है, तो मैंने बताया लगातार यहाँ पर इसका जो शिकार है वो हो रहा है, इलीगल तरीके से व्यापार हो रहा है, एज अ मीट का कंजम्पशन हो रहा है, लगातार शहरीकरण बढ़ रहा है, अर्बनाइजेशन बढ़ रहा है, एग्रीकल्चर प्रैक्टिस बढ़ रही है, जिसकी वजह से इस जहाँ पर यह पाया जाता है वो एरिया खत्म होते जा रहे हैं, तो इसकी वजह से यहाँ पर इनकी संख्याएँ भी कम होती जा रही हैं। ठीक है, आई होप आपको ये बात क्लियर हो चुकी है इस इंडियन स्टार टॉर्टोइस के बारे में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, एक और बर्ड चर्चा में थी डाउन टू अर्थ के अंदर में, तो ये भी आपको पता होनी चाहिए, सेज वार्बलर। छोटे छोटे आर्टिकल हैं कुछ एक आध, हम उसको कवर कर रहे हैं। सेज वार्बलर, ये बर्ड काफ़ी चर्चा में, ध्यान रखना आपको इसके बारे में सारी बातें पता होनी चाहिए। तो हुआ यहाँ पर ये, हाल ही में केरला के अंदर में ये बर्ड स्पॉट करी गई है, ये बर्ड देखी गई है, तो इस वजह से यहाँ पर चर्चा में। बाकी बर्ड काफ़ी सुंदर सी लग रही है, तो ये बर्ड यहाँ पे स्पॉट की गई है जिसके बारे में चर्चा हो रही है इसके बारे में। तो आपसे सवाल कैसे बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है सेज वॉबलर रिसेंटली न्यूज़ में है, ये क्या है, बर्ड है या क्या है, क्या है, ऐसा करके कुछ आपसे ऑप्शन में दिया जा सकता है, तो आपको एक आइडिया रहेगा जब आप पढ़ रहे हो। तो सेज वॉबलर एक बर्ड है, मीडियम साइज बर्ड बर्ड यहाँ पे देखने को मिलती है। इसमें खास बात यह है कि जो इनकी मेल की प्रजाति होती है, जो पुरुष होते हैं इनमें बर्ड में, मेल जो होते हैं ना, उन मेल में आप देखोगे तो इनकी एक खास बात है, ये मिमिकिंग कर सकता है, यानी कि नकल कर सकते हैं, नकल बेहतरीन तरीके से करते हैं, नकल करने की स्किल इनकी काफ़ी अच्छी है, यानी कि मिमिकिंग करने की स्किल काफ़ी अच्छी है। ठीक है, बाकी यहाँ पर ये काफ़ी सारे गाना गाते रहते हैं ये वाले बर्ड, और गाना गाते गाते एक गाने को दोबारा रिपीट नहीं करते, इनके फ्रेसेस बहुत अट्रैक्टिव होते हैं। कीड़े मकोड़ों को खाकर यहाँ पर अपना जीवन व्यतीत करते हैं। कंजर्वेशन स्टेटस की बात करें तो इनको आईयूसीएन के अंदर लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है, यानी कि अभी के समय पर अच्छी खासी इनकी संख्याएं अवेलेबल हैं। बट केरला के अंदर रिसेंटली देखा गया, जिसकी वजह से सेज वॉबलर चर्चा में था।
अब आते हैं आज के आखिरी आर्टिकल की तरफ। ये आर्टिकल थोड़ा सा लॉन्ग है, लंबा आर्टिकल है, इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। क्यों? क्योंकि ये एक एडिटोरियल है, ठीक है ना। अब मैं कुछ एडिटोरियल भी लेकर आया करूँगा, ऐसे लाता रहता हूँ, आपको पता है। ये कुछ काम का आर्टिकल है, इतना काम का है कि यूपीएससी चार पांच सवाल पूछ चुका है इस आर्टिकल को लेकर पहले के समय में, वो सवाल भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। बात क्या की जा रही है World Economic Forum annual meeting 2023 के बारे में। हर साल वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग होती है, तो 2023 की जो मीटिंग है वो भी यहाँ पर रिसेंटली हुई है, ठीक है, जिसके बारे में चर्चा की गई। तो न्यूज़ क्या है, खबर यह है कि हाल ही में जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव जी, इन्होंने यहाँ पर इंडिया की तरफ से रिप्रेजेंट किया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को, मतलब वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में इंडिया को रिप्रेजेंट किया है इन्होंने। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जो कि डेवोस में हुआ है, यानी कि स्विट्जरलैंड के अंदर में, ठीक है। 16 जनवरी से 20 जनवरी तक ये समिट चला था। इस समिट का आपकी बार का थीम क्या था? आपकी बार का थीम था कोऑपरेशन इन फ्रैगमेंटेड वर्ल्ड, ये इसका अब की बार का थीम था। तो इस पर्टिकुलर सेशन में आ, हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं उन्होंने फोकस किया कि कैसे जो है ना हम लोग यानी इंडिया जो है टेन ट्रिलियन तक की इकोनॉमी को अचीव कर सकता है, उसके बारे में काफ़ी सारी चीज़ें उन्होंने बताई हैं। इंडिया की इकोनॉमी के बारे में काफ़ी चर्चा की गई है, ठीक है। ओवरऑल हम यहाँ पे दुनिया भर की इकोनॉमी के बारे में बात करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में। तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है क्या, पहले यह मंच क्या है, पहले हम इसके बारे में जानेंगे क्योंकि एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम एक इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक एनजीओ है जहाँ पे पब्लिक प्राइवेट कॉपरेशन होता है, सरकार और प्राइवेट कंपनीज दोनों मिलकर काम करती हैं। दूसरा, इस बॉडी को फाउंड किया गया था जनवरी 1971 में, एक जर्मन इंजीनियर और इकोनॉमिस्ट थे क्लॉस स्क्वैब, इन्होंने यहाँ पर इसको बनाया था। ध्यान रखना है, कहोगे सर इतनी सारी बातें बताता हूँ, क्या क्या ध्यान रखना है, रखना पड़ेगा ध्यान, और ये एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। कहोगे ये नाम भी पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है, पूछा जा सकता है नहीं, पूछा जा चुका है। साल 2009 का सवाल देखो, साल 2009 में यूपीएससी ने प्रीवियस ईयर में एक क्वेश्चन पूछा था, क्या था? Who among the following is the founder of World Economic Forum? World Economic Forum का फाउंडर कौन है? Klaus Schwab, John Kenneth Galbraith, Herbert Zoellick या पॉल क्रुगमैन। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Klaus Schwab. इस वजह से मैं छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर भी थोड़ा ज़्यादा जोर दे रहा हूँ, आई होप आपको क्लैरिटी मिल रही है, ठीक है ना। तो ये जो मंच है पूरा का पूरा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, इनका एक हेडक्वार्टर भी है। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड के अंदर जेनेवा में। ये रहा स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में जेनेवा एग्जैक्टली यहाँ पर ये रहा, और यहीं पर ये इकोनॉमिक फोरम आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। बाकी जो इनकी मीटिंग हुई है वो हुई है डेवोस के अंदर में। डेवोस कहाँ पर है? तो स्विट्जरलैंड में आपको यहाँ पर डेवोस देखने को मिलेगा। स्विट्जरलैंड काफ़ी सारे देशों के साथ में अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है, जैसे इधर फ्रांस है, इधर जर्मनी है, ऑस्ट्रिया है और यहाँ पर इधर इटली है। इन सब के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है स्विट्जरलैंड। ध्यान रखना, बाउंड्रीज को लेकर भी सवाल बनते रहते हैं। आगे आते हैं सर, अब डावोस मीटिंग की बात करें तो हर साल इस प्रकार की मीटिंग होती है और जनवरी में होती है। अब की बार भी यहाँ पर जो मीटिंग है ये हो चुकी है, ठीक है। थीम क्या है वो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। आगे आते हैं, अब ये बात ध्यान रखना कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम और भी कई सारी अलग अलग रिपोर्ट्स को भी पब्लिश करता है, ठीक है ना। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के फाउंडर कौन है वो समझ में आ गया, लेकिन ये और भी रिपोर्ट्स को लेकर आता है, जैसे ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट हो गया, global information technology report, global gender gap report, global risk report, global travel and tourism report, financial development report, global enabling trade report, ये सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। हो गया, अरे बाप रे, हाँ बिल्कुल जारी करता है। सवाल बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है। आप ये देखो 2017 में, ज़्यादा पुराना सवाल नहीं है, 2017 में यूपीएससी ने क्या सवाल पूछा, which of the following gives global gender gap index. Global gender gap index की रिपोर्ट कौन लेकर आता है? Option A World Economic Forum, B United Nation Human Right Council, UN Women या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो इसका सही उत्तर है option A World Economic Forum, क्योंकि अभी आपने पढ़ा था और पहले ही पढ़ा था, सॉरी ये चौथे नंबर पढ़ा, तीसरे नंबर पढ़ा था ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट के बारे में। और ऐसे ही एक और सवाल पूछा गया, मैं आपको एक और सवाल दिखाऊंगा, यहाँ पर आप देखोगे 2017 के बाद में 2019 में एक और लेटेस्ट सवाल आपको देखने को मिलेगा। सवाल क्या था, ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट जो है ना ये पब्लिश की जाती है किसके through? Option A International Monetary Fund, option B United Nation Conference on Trade and Development, option C World Economic Forum या ऑप्शन डी वर्ल्ड बैंक। तो इसका सही उत्तर है option C World Bank, sorry option C World Economic Forum. तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम को लेकर तीन चार क्वेश्चन मैंने ऐसे दिखा दिए, मेंस के अंदर भी सवाल हैं, तो इस वजह से यहाँ पर थोड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एडिटोरियल था तो मैं आपको सारी बातें बता रहा हूँ। तो रिसेंटली मीटिंग हुई, ये समझ में आ गया। अब की बार ये 53 यानी तिरपनवा एडिशन था, ध्यान रखना कौन सा, तिरपनवा एडिशन। भारत ने पार्टिसिपेट किया है, भारत का यहाँ पर ये छत्तीसवां बार कोलेब्रेशन था, भारत ने छत्तीसवें बार 36 टाइम यहाँ पे कोलेबरेट किया है इस पर्टिकुलर बॉडी के साथ में, ठीक है। अब हमारे जो यूनियन मिनिस्टर गए थे जिन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया इस समिट के अंदर में, तो यहाँ पे इन्होंने काफ़ी सारी स्पीच के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए भारत के बारे में कि भारत क्या क्या करने वाला है। जैसे इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि भारत का जो अप्रोच है ना, आज के समय पर महंगाई वगैरह इतनी ज़्यादा देखने को मिली है, बीच में कोरोना आया, कोरोना के समय पर भी आप देखोगे भारत ने काफ़ी कुछ चीज़ों को आराम से मैनेज किया, इकोनॉमिक क्राइसिस को मैनेज किया। इंडिया ने फोकस किया लगातार लोगों को सपोर्ट करने में, फ्री में खाना प्रोवाइड करवाने में, फ्री में वैक्सीन देने में, ये बात इन्होंने स्पीच के अंदर बोली है। दूसरा, यहाँ पर इंडिया की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के बारे में ये बताते हैं कि इंडिया ने साल 2021-22 के अंदर एफडीआई के मामले में एक रिकॉर्ड तोड़ दिया। साल 2021-22 में जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया था, बाहर विदेशी कंट्री से जो निवेश आया था भारत के अंदर में, वो 84 बिलियन यूएस डॉलर्स का था। तो अभी तक का एक हाईएस्ट इनफ्लो देखने को मिला 2021-22 में। तो भारत का परफॉर्मेंस इकोनॉमी के मामले में लगातार ग्रो कर रहा है, काफ़ी सारे देशों से यहाँ पर एफडीआई इंडिया के अंदर आ रहा है। देन इन्होंने बताया जो हमारी रियल जीडीपी है 2021-22 के अंदर, वो हमारी जो इकोनॉमी है वो 3.1 ट्रिलियन डॉलर तक की पहुंच चुकी है। हमारा टारगेट है 2025 तक हम हमारी इकोनॉमी को 5 ट्रिलियन डॉलर तक की पहुंचा दें।
कितनी? पाँच ट्रिलियन डॉलर तक की इकोनॉमी को पहुंचाने का हमारा टारगेट है, ये बात इन्होंने अपनी स्पीच में बोली है। फिर एक बात और इन्होंने स्पीच में बोली है क्या कि इंडिया लगातार ग्रोथ के हिस्से पर है, लगातार इंडिया ग्रो कर रहा है, कंसिस्टेंटली ग्रो कर रहा है। हमारा फोकस है कि हम लगातार इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर इन्वेस्ट करेंगे, जॉब को जनरेट करेंगे, प्लस आने वाले 10 साल के अंदर हम लोग इंश्योर करेंगे कि लगभग हमारी जो इकोनॉमी वो 26 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाए। आने वाले 10 साल में नहीं, आने वाले कुछ सालों के अंदर, लगभग दो हज़ार सैंतालीस तक। कब तक? दो हज़ार सैंतालीस तक, 247 तक हमारा 2047 तक टारगेट है कि इंडिया की जो इकोनॉमी है वो 26 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच जाए, 26 ट्रिलियन डॉलर तक की इकोनॉमी को पहुंचाने का हमारा टारगेट है। बाकी हम धीरे धीरे यहाँ पे अपनी इकोनॉमी को बढ़ा ही रहे हैं, वो उस अलग से यहाँ पे बताया गया, ठीक है। तो ये बात यहाँ पर इन्होंने वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के दौरान जो मीटिंग चल रही थी वहाँ पे मेंशन किया। तो आर्टिकल थोड़ा इंपॉर्टेंट था, लंबा था, इस वजह से मैंने पढ़ा दिया है। देखो दोस्तों, जब वीडियो लंबा हो जाता है ना तो काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं कि यार सर इतना वीडियो लंबा मत करे करो। देखो मेरी कोशिश होती है मैं हर एक आर्टिकल को जो इंपॉर्टेंट हो, एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हो, उसको मैं कवर करूँ, ठीक है ना। तो अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स रैपिड फायर के ऊपर। जो भी आपने डिस्कशन को अच्छे से सुना है पूरे वीडियो में, अब उसको टेस्ट करने का समय आ चुका है। अब आपको यहाँ पे क्वेश्चन मिलेंगे, उन क्वेश्चन के आंसर देने हैं आपको। अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें, बिना मत जाना। तो पहले तो मैं आपको सारे क्वेश्चन बता दूंगा, फिर लास्ट में आपको सारे के सारे क्वेश्चन के एक साथ आंसर बता दूंगा। तो आज का पहला क्वेश्चन है ए के टू जीरो थ्री राइफल के रेफरेंस में। अभी थोड़ी देर पहले हमने इसके बारे में पढ़ा था। तो इन राइफल के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये राइफल हाई क्वालिटी की है और बहुत आसान है यहाँ पर इनको यूज़ करना। दूसरा, इन राइफल्स को बनाया गया है जॉइंट वेंचर के माध्यम से, यानी इंडिया और फ्रांस दोनों देशों ने मिलकर यहाँ पर इन राइफल्स को बनाया है और इंडिया में मैन्युफैक्चर किया जा रहा है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आता है नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बात करता है ग्रामीण उद्यमी स्कीम के बारे में। सबसे पहला आर्टिकल हमने इसके बारे में पढ़ा था। तो ग्रामीण उद्यमी स्कीम को लेकर दो स्टेटमेंट्स आपको दिए गए हैं, बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट, ये एक स्किल ट्रेनिंग स्कीम है हमारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए। दूसरा, इसको फंड किया जाता है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के माध्यम से। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है नेशनल कोल इंडेक्स के बारे में। तो नेशनल कोल इंडेक्स को लेकर आपको दिए गए हैं दो स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट, ये एक प्राइस इंडेक्स है जहां पर कोयले के जो भी प्राइस लेवल चेंज हो रहे हैं वो सारे के सारे इस इंडेक्स के अंदर बताए जाते हैं। दूसरा, इस इंडेक्स का जो बेस ईयर है वो है 2020-21। क्या ये सही बात है? बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है very very important Italian hydro electric project के बारे में। जो इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये एक ऐसा हाइड्रो प्रोजेक्ट है जो कि एक स्टेट में बनाया जा रहा है। बताओ कौन से राज्य में यहाँ पर इसको बनाया जा रहा है?
Option A Nagaland, option B Assam, option C Arunachal Pradesh या फिर ऑप्शन डी बिहार। फटाफट इसका आंसर तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको बिल्कुल भी गलत नहीं करना है क्योंकि रेलिवेंट भी है और बहुत आसान भी है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन शेषचलम हिल्स के बारे में बात करता है, जहां पर हमने अभी थोड़ी देर पहले इसके बारे में जो डिस्कशन किया था। तो शेषचलम हिल्स को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए, बहुत ध्यान सुनना, गलती मत करना यहाँ पे, ठीक है। पहली चीज, जो शेषचलम हिल्स है ना, यह हिस्सा है ईस्टर्न घाट्स का तमिलनाडु के अंदर में। तमिलनाडु के अंदर में ईस्टर्न घाट का ही हिस्सा है ये पहाड़ियाँ। दूसरा, जो तिरुपति है वो एक मेजर हिंदू पिलग्रिमेज टाउन देखने को मिलता है इस पर्टिकुलर पहाड़ियों के अंदर में। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है ग्रीन बैक के बारे में। तो रिसेंटली मैंने अभी आपको रिसेंटली क्या थोड़ी देर पहले ही पढ़ाया है, तो बताना है which one of the following is the best description of green back. ऐसे सवाल बनते हैं डायरेक्टली। जो ग्रीन बैक है ना, ग्रीन बैक के रेफरेंस में बताओ कौन सी चीज़ है जो कि यहाँ पर बताती है कि हाँ ग्रीन बैक क्या है। ऑप्शन है ग्रीन बैक एक टर्म है, एक टर्म है, एक शब्द है जिसको हम लोग यूज़ करते हैं ताकि यूएस के पेपर डॉलर को डिनोट किया जा सके, यानी यूएस का जो डॉलर है उसी को हम ग्रीन बैक बोलते हैं। दूसरा, या एक फैब्रिक है जिसको बनाया गया है बायोडिग्रेडेबल वेस्ट से, या फिर ऑप्शन सी एक buying back of green bond से जो कि यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू इशू किया जाता है, या फिर यहाँ पर एक डिस्प्ले लाइटनिंग सिस्टम है फॉर टेलीविजन सेट। बताओ यहाँ पर ग्रीन बैक आखिरकार क्या है, फटाफट इसका आंसर बताओ क्योंकि बहुत आसान है और बहुत ज़्यादा सिंपल है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है इंडियन स्टार टॉर्टोइस के बारे में। तो इंडियन स्टार टॉर्टोइस के रेफरेंस में आपको फिर से दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, ये टॉर्टोइस केवल और केवल भारत में पाए जाते हैं। दूसरा, इसको एंडेंजर्ड लिस्ट में रखा गया है, यानी कि जो आईयूसीएन की रेड लिस्ट है इसमें एंडेंजर्ड लिस्ट के अंदर यहाँ पे इसको कवर किया गया है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। आगे आते हैं उसके बाद अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है सेज वॉबलर को लेकर। तो सेज वॉबलर के रेफरेंस में आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, जो सेज वॉबलर में जो मेल बर्ड होती है, जो मेल बर्ड होती है ना, ये फेमस है क्योंकि ये मिमिकिंग कर लेती है, यानी नकल करने में बहुत अच्छी स्किल्स उसके पास में। दूसरा, इस बर्ड को आईयूसीएन में लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया है। बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, option B two only, option C दोनों सही है, या फिर ऑप्शन डी दोनों के दोनों गलत हैं। फटाफट इसका आंसर दो। अब समय आ चुका है इनके आंसर्स का। आई होप आपने यहाँ पर इन सभी क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए होंगे।
पहली चीज़ तो आप लोग ये बताओ कि नीचे स्कोर कितना आप, आपका है। देखो स्कोर को पता लगाने का एक अच्छा तरीका यह है कि अभी मैं आपको सारे आंसर्स बताऊंगा, सारे के सारे आंसर्स बताऊंगा, फिर उसके बेसिस पर बताना आपका स्कोर कितना आया है। तो आखिरी प्रश्न से आंसर को देखना स्टार्ट करते हैं। आखिरी प्रश्न आपसे पूछा गया था सेज वॉबलर को लेकर। तो सेज वॉबलर को लेकर जो दो स्टेटमेंट्स हैं इसमें से बताना था कौन सा सही है। तो पहली बात, यहाँ पर मेल बर्ड फेमस है अपनी मिमिकिंग स्किल्स के लिए, सही बात है। जो सेज वॉबलर में मेल बर्ड होती है ना, ये नकल करने में माहिर है, तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट सही है। दूसरा, आईयूसीएन रेड लिस्ट में इसको लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा गया, बिल्कुल ये भी सही है। इसकी जनसंख्या अभी, इसकी जो संख्या है वो अभी अच्छी खासी मात्रा में अवेलेबल है, तो option C both one and two सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला क्वेश्चन बात करता है इंडियन स्टार टॉर्टोइस को लेकर दो स्टेटमेंट्स हैं। पहली बात, ये टॉर्टोइस केवल और केवल भारत में पाया जाता है, बिल्कुल गलत बात, भारत के साथ साथ और भी कई सारी कंट्रीज में पाया जाता है। दूसरा, आईयूसीएन रेड लिस्ट में इसको एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, ये सही है क्या? नहीं, इसको एंडेंजर्ड नहीं, वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, तो दोनों के दोनों स्टेटमेंट गलत हैं। ऑप्शन डी जो है आपका सही हो जाएगा, नीदर वन नर टू, क्योंकि ये इंडिया के साथ साथ वेस्ट पाकिस्तान, श्रीलंका के अंदर भी पाया जाता है। आईयूसीएन स्टेटस इसका वल्नरेबल है, ध्यान रखना। आगे आते हैं, फिर आपसे पूछा गया ग्रीन बैक क्या है। ऑप्शन ए इसका सही है, ग्रीन बैक बेसिकली एक यूएस पेपर डॉलर को डिनोट करने के लिए एक टर्म का यूज़ किया गया है, नाइनटीन सेंचुरी के अंदर इसका इस्तेमाल किया गया था, तो यह है यहाँ पर यूएस पेपर डॉलर को डिनोट करने का टर्म ग्रीन बैक, ठीक है, तो पहला ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था शेषचलम जो हिल्स हैं इसको लेकर दो स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट, ये हिल्स तमिलनाडु के अंदर ईस्टर्न घाट का हिस्सा है, मतलब ईस्टर्न घाट्स में तमिलनाडु का हिस्सा है, ये गलत बात है। क्यों? क्योंकि ये तमिलनाडु में है ही नहीं, या आंध्र प्रदेश में है, आपको पता होगा, मैंने बताया था। तो पहला स्टेटमेंट हो जाता है रॉन्ग। दूसरा स्टेटमेंट, तिरुपति यहाँ पर एक मेजर हिंदू पिलग्रिमेज टाउन देखने को मिलेगा, ये बिल्कुल सही है, अभी आपको पढ़ाया था, तो ऑप्शन बी जो है इसका केवल और केवल सही है, option B is the correct answer. अगले क्वेश्चन पर आते हैं। इटालियन हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कस किया। जो इटालियन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ना, ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो कौन से राज्य में बनाया जा रहा है, तो इसका सही उत्तर है option number C Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh के अंदर यह प्रोजेक्ट बन रहा है, दो नदियों के ऊपर बन रहा है। वीडियो को ना आगे करना है ना पीछे करना है, ज़रा उन दो नदियों के नाम नीचे कमेंट सेक्शन में बताओ और ये बताना वो दोनों नदियाँ कौन सी नदी की सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। ठीक है, अब आपको पता चलेगा, ये आपका रिवीजन भी हो जाएगा। वीडियो को आगे पीछे नहीं करना है, यहीं पर अगर आपने अच्छे से सुना है तो आप यहाँ पे इसका आंसर दे सकते हो। आगे आते हैं, फिर उसके बाद में आपसे पूछा गया था नेशनल कोल इंडेक्स को लेकर। नेशनल कोल इंडेक्स को लेकर आपको अगेन दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये एक प्राइस इंडेक्स है जो कि कोल के जो भी प्राइस लेवल चेंज हो रहे हैं उसको डिनोट करता है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा, बेस ईयर जो है इस इंडेक्स का वो है 2020-21, ये गलत है क्योंकि इसका बेस ईयर मैंने आपको बताया था वो है 2017-18, ना कि 20-21, तो दूसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला स्टेटमेंट आपको सही देखने को मिलेगा।
अगले क्वेश्चन पर आते हैं। फिर आपसे ग्रामीण उद्यमी स्कीम के बारे में पूछा गया। तो ग्रामीण उद्यमी स्कीम को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए गए। पहला स्टेटमेंट, ये एक स्किल ट्रेनिंग स्कीम है हमारे ट्राइबल कम्युनिटीज़ के लिए, बिल्कुल सही है। दूसरा, यहाँ पर इसको फंड दिया जाता है नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन के माध्यम से, ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, दैट इज वाई सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, बोथ वन एंड टू। आखिरी प्रश्न, फिर A K two zero three rifle को लेकर क्वेश्चन पूछा गया था। दो स्टेटमेंट दिए गए। पहला स्टेटमेंट, ये एक हाई क्वालिटी की कन्वीनियंट राइफल है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट यहाँ पर हो जाता है गलत। स्टेटमेंट में बोला गया है ये एक जॉइंट वेंचर यानी कि दो देश मिलकर इस राइफल को बना रहे हैं, इंडिया और फ्रांस। ये गलत है, इंडिया फ्रांस नहीं, इंडिया रशिया मिलकर इसको बना रहे हैं। That is why option A जो है हमारा वो सही उत्तर है। तो ये था आज का particular session. I hope guys आपको मज़ा आ चुका होगा। आपका कितना स्कोर आया है नीचे कमेंट सेक्शन में लिखे बिना बिल्कुल नहीं जाना है, और आपको कितनी हेल्प हो रही है वीडियो से वो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से लिखना। मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।